नमस्ते, मैं doctor Sarita Jain, infertility specialist at Arihant IVF Sikar. माता पिता बनना जीवन का सबसे बड़ा सौभाग्य एवं सुख होता है, इसलिए संतानोत्पत्ति इंसान का सामाजिक अधिकार है। परंतु बदकिस्मती से लाखों दंपति इस सुख से वंचित रह जाते हैं। आ, तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि निसंतानता के क्या कारण हो सकते हैं। निसंतानता के 30 प्रतिशत केसेस में स्त्रियाँ जिम्मेदार होती है, 30 प्रतिशत केसेस में इसके लिए पुरुष जिम्मेदार होते हैं और 20 प्रतिशत केसेस में स्त्री और पुरुष दोनों इसके लिए जिम्मेदार होते हैं और बाकी बचे हुए जो 20 प्रतिशत केस होते हैं उनमें आ, सारे इन्वेस्टिगेशन के बाद भी कारण हमें नहीं पता लग पाता है। तो आ, जो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि पिछले कुछ सालों में निसंतानता की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ी है। इसका प्रमुख कारण तनाव, बिगड़ा हुआ रहन सहन और प्रदूषण, लेट उम्र में शादी और शादी के बाद भी प्रेगनेंसी में विलंब करना है। तो जो निसंतानता की जो समस्या है इसके लिए समाज में कई तरह के भ्रांतियाँ हैं, कई तरह के अंधविश्वास है, जिसके कारण आ, लोगों को इसके बारे में ठीक से नॉलेज नहीं होने के कारण वो इधर-उधर भटकते रहते हैं, अपना समय भी बर्बाद करते हैं और पैसा भी बर्बाद करते हैं। निसंतानता के लिए बिना कोई कारण जाने और बिना कुछ जाने लोग स्त्री को जिम्मेदार ठहराते हैं और उसके लिए कई तरह के अपशब्दों का इस्तेमाल करते हैं और उसको एक अभिशप्त जीवन जीने के लिए मजबूर कर देते हैं। निसंतानता एक मेडिकल कंडीशन है, जैसे कि बाकी की सभी बीमारियां होती है उसी तरह से ये भी एक बीमारी है और जिसका इलाज संभव है। आ, हर छः में से एक दंपति इस समस्या से ग्रसित होता है, तो इसलिए ना तो ये व्यक्तिगत असफलता का प्रतीक है और न ही इसमें शर्मिंदा होने की कोई वजह है। निसंतानता लाइलाज भी नहीं है। आज के ज़माने में IVF जैसी तकनीक मौजूद है जिसके कारण निसंतान दंपति संतान सुख प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले इस तकनीक के द्वारा 1978 में लुइस ब्राउन का जन्म हुआ था और तब से लेके इसमें आ, लगातार इम्प्रूवमेंट हो रहे हैं, लगातार एडवांसमेंट हो रहे हैं और अब ये आ, जो IVF है निसंतान दंपतियों के इलाज के लिए एक नियमित इलाज का तरीका बन गया है। और आज के ज़माने में लाखों लोग इससे फ़ायदा उठा रहे हैं और हर साल कम से कम तीन लाख पचास हज़ार बच्चों का जन्म इस तकनीक के द्वारा होता है। IVF यानी कि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन मौलिक रूप से एक सहायक प्रजनन तकनीक है, जिसमें स्त्री के अंडों और पुरुष के शुक्राणुओं को लेबोरेटरी में आपस में संयोजित किया जाता है और उससे बने वाले भ्रूण को गर्भाशय में स्थानांतरित कर दिया जाता है। तो अब हम जानते हैं कि कौन लोग हैं जिनको कि IVF के द्वारा प्रेगनेंसी प्राप्त करने में सफलता मिल सकती है। कौन लोग होते हैं जिनको IVF करवाना चाहिए? तो जिसमें या तो फैलोपियन ट्यूब्स बंद हैं और लेप्रोस्कोपी और बाकी के ट्रीटमेंट के द्वारा वो नहीं खुल पाई है, एंडोमेट्रियोसिस की बीमारी है और जिनको मेडिकल और सर्जिकल ट्रीटमेंट देने के बाद भी प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे हैं, या फिर कुछ लोग जिनमें कि हस्बैंड और वाइफ दोनों नॉर्मल है, दोनों के सारे टेस्ट नॉर्मल है, परंतु लंबे समय से वो प्रेगनेंसी के लिए प्रयासरत है और प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे हैं, या फिर स्त्री में अंडों की कमी है, अंडों की गुणवत्ता अच्छी नहीं है, या फिर पीसीओडी की बीमारी जिसमें लंबे समय से ट्रीटमेंट के बाद भी वो कंसीव नहीं कर पा रहे, या फिर पुरुषों में शुक्राणु कम है या उनकी गुणवत्ता सही नहीं है। तो ये सब लोग IVF तकनीक के द्वारा प्रेगनेंसी प्राप्त कर सकते हैं। जो IVF की सफलता होती है इसमें भी एज सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है। जैसे जैसे स्त्री और पुरुष की उम्र बढ़ती जाती है वैसे वैसे जो अंडे और शुक्राणु दोनों की गुणवत्ता में भी कमी आती है और दोनों का नंबर भी कम होता है। तो इसलिए जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है तो उसमें IVF के द्वारा भी सफल होने की संभावनाएं कम होती जाती है। अगर आपके तीन चार साल से आप प्रेगनेंसी के लिए प्रयासरत हैं और फिर भी प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे हैं तो फिर आपको ये बेस्ट क्रूशियल टाइम होता है जिस टाइम पे आप IVF पद्धति के इस्तेमाल से प्रेग्नेंट हो सकते हैं, क्योंकि अगर आप डिले करेंगे तो IVF की भी सफलता दर कम होती जाती है। और आजकल जो आधुनिक तकनीक है जैसे कि इक्सी है, ब्लास्टोसिस्ट है, लेज़र हैचिंग है और एम्ब्रियो फ्रीजिंग है, इन सारी तकनीक के इस्तेमाल से IVF की सफलता दर को सत्तर प्रतिशत तक बढ़ाया जा सकता है। तो मेरी आप सभी निसंतान दंपतियों से ये अपील है कि अगर आप बाकी तरीकों से प्रेग्नेंट नहीं हो पाए हैं तो आप विलंब ना करें, अपने इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट से जाके मिलें और अपने संतान प्राप्त करने का जो अपना सपना है उसको पूरा करें। धन्यवाद।